हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पंकज और आप देख रहे हैं Yadav Garage चैनल। चलिए शुरू करते हैं। आज आपके सामने वाइट कलर में खड़ी हुई है mahindra XUV300। ये XUV 3XO मत समझ लेना, थ्री डबल ओ है। इतना बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है। सबसे पहले मैंने आपको बूट ही दिखा दिया। इस गाड़ी की जो प्राइस स्टार्ट होती है वो सात लाख निन्यानवे हज़ार से स्टार्ट होती है, चौदह लाख छिहत्तर तक जाती है एक्स शोरूम प्राइस। अब गाड़ी के फीचर्स की बात कर लेते हैं। इंजन आपको इसमें दो वेरिएंट में मिलता है। ग्यारह सौ संतानवे सीसी आपको पेट्रोल इंजन मिल जाता है और चौदह सौ संतानवे सीसी आपको डीजल इंजन मिल जाता है। पावर दोनों की अलग अलग है, फ्रंट व्हील ड्राइव दोनों ही है, माइलेज दोनों का सेम मिल जाएगा बीस से बाईस, ठीक है। फ्यूल आपको बस ऑप्शनल मिल जाता है, डीजल और पेट्रोल, जो अभी आपकी मर्जी हो वो आप ले सकते हैं इसके अंदर। अभी आपके सामने खड़ा हुआ है बेस मॉडल, ठीक है, वो है आपका थ्री डबल ओ का, वो भी डीजल वर्जन है मेरे पास में। तो इसके कुछ फीचर्स मैं आपको बता देता हूँ। सिटी की माइलेज की बात करूँ तो आपको ये 20 से 22 का एवरेज दे देती है। चौदह सौ संतानवे सीसी का इंजन मिल जाता है आपको, फोर सिलेंडर इंजन मिलता है, मैक्स पावर निकालता है एक सौ पंद्रह पॉइंट पाँच बी एच पी की, सैंतीस सौ पचास आर पी एम जाती है और मैक्स टॉर्क निकालता है तीन सौ एन एम, जो कि पंद्रह सौ से लेकर पच्चीस सौ आर पी एम जाता है। सिटिंग कैपेसिटी पाँच है, ट्रांसमिशन टाइप ऑटोमेटिक मिल जाता है। फ्यूल टैंक की बात करूं तो गाइज आपको बयालीस लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। बॉडी टाइप एस यू भी मिल जाएगी। ये तो काफ़ी अच्छी चीज़ है गाइज, आपको कैसी लगी एक बार मुझे कमेंट करके और बताएं। ये चीज़ बहुत अच्छी है। इसके अंदर आपको छः स्पीड गियर मिल जाते हैं, फ्रंट व्हील ड्राइव है, ये तो मैं बार बार बोल रहा हूँ। B S six two point zero इसका इंजन जो बना हुआ है वो चीज़ है, ठीक है। अब ये है ना, इसके अंदर वही सोलह इंच के टायर मिल जाएंगे आपको इस गाड़ी के अंदर। पीछे का इंटीरियर काफ़ी अच्छा लग रहा है। सीट्स है ना इसके अंदर जो काफ़ी प्यारी और फैब्रिक टाइप में दी हुई है, ठीक है, अगर चढ़वा लो तो और अच्छी है। लंबाई की बात करूं गाड़ी की पूरी तो फिर वो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम मिल जाती है और चौड़ाई आपको अट्ठारह सौ इक्कीस एम एम मिल जाती है। हाइट की बात करूं सोलह सौ सत्ताईस एम एम मिल जाती है और व्हील बेस की बात करूं तो छब्बीस सौ एम एम मिल जाती है। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी गाइस, आपको कैसी लगी एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। कमेंट किया करो यार, रिप्लाई भी दूंगा मैं आपको सारे कमेंटों का। अभी क्या कुछ प्रॉब्लम थी तो मैं दे नहीं पा रहा था। इसके अंदर आपको एलॉय व्हील नहीं मिलेंगे, सिंपल व्हील मिलते हैं, लेकिन आपको इसके अंदर म्यूजिक सिस्टम इंस्टॉल भी नहीं मिलेगा, इंस्टॉल कराना पड़ेगा। ये देखो सारी चीज़ें बंद हैं, ठीक है। लेकिन गाइज महिंद्रा इतना अच्छा कमाल कर रही है यार, इसके अंदर आपको सनरूफ देखने के लिए मिल जाएगा। लाइट देखो, सनरूफ मिल रहा है गाइज। ये आपको यार इसमें है ना चश्मा रखने के लिए है ना वो मिल जाएगा एक बॉक्स, लेकिन सनरूफ मिल जाएगा। सनमाइजर वो देखो, सनमाइजर पे आपको मिरर मिल जाएगा, एयरबैग की बैजिंग मिल जाएगी और खोलोगे तो लाइट भी जलेगी। कुछ फीचर्स अच्छे कर दिए हैं, कुछ फीचर्स हटा दिए हैं यार। किस तरीके की ये मतलब गाड़ी बनाते हैं पता नहीं है।
क्योंकि अगर ये है ना, क्या नाम है, बेस मॉडल है तो इसमें म्यूज़िक सिस्टम नहीं मिल रहा आपको, डिस्प्ले नहीं मिल रही है, हैंडल पे कोई भी कंट्रोल्स नहीं मिल रहे हैं, बट आपको इसके ऊपर है ना यार वो ज़रूर मिल रहा है सनरूफ। ये तो चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। फ्रंट में देखने से आपको देखो बम्पर ग्रिल ब्लैक मिल जाती है और चारों साइड आपको इस गाड़ी के अंदर जितने भी बल्ब लगे हुए हैं ना, चाहे वो हेडलाइट की बात कर लो, इंडिकेटर की बात कर लो, सारे के सारे आपको हेलोजन बल्ब मिलने वाले हैं। ठीक है, चार टोटल चार स्पीकर मिल जाते हैं, पावर विंडो मिल जाती है, आप देख ही रहे हैं गाइज। नीचे देखो सीट भी आपको है ना ऑटोमेटिक नहीं है, हाथ से ही करनी पड़ेगी। हैंडल पे कोई भी कंट्रोल्स नहीं मिलता, बस महिंद्रा का लोगो लगा हुआ है। सामने कोई भी कुछ भी नहीं है, डिस्प्ले तो है ही नहीं है गाइस। ये देखो ना ही आर्म रेस्ट मिलेगा, बस दो कप होल्डर दे दिए हैं। इंटीरियर काफ़ी अच्छा कर दिया। आपको कैसा लगा एक बार मुझे कमेंट करके बताएं। And guys like share subscribe my channel. Thanks for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।